नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस नेशन का डिचिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूँ अंचिका ये रिष्टा क्या कहलाता है बिग बॉस और साथी बेपना जैसे टीवी शोज में नजर आ चुक कि एक्ट्रेस उर्फी जावेद अपनी बोलनेस के लिए आई दिन चर्शया में बनी रहती है फिर अक्टिंग तो मुझे लगता है इनका साइट पेशा था लेकिन अब कुछ वक्त से जिस तरीके के ये कपड़े पहनती हैं वो उनको ज़्यादा सुर्खियों में बनाये रखता है उर्फी ने फैशन की दुनिया में अपने अजब गजब और बोल लुक से तहल का बचा दिया है हाल ही में एक बर फिर उर्फी ने अपने होट एंड सेक्सी लुक से इंटरनेट का ताप मान बढ़ा दिया है लेकिन इसकी वज़ा से हुने काफी ट्रोल भी किया जा रहा है 22 अप्रेल 2023 को पूरे देश में इड का तिवार मनाया जा रहा है जो कि आज है एक तरफ जहां सभी सितारे अपनी फैमिली के साथ इड मना रहे हैं और साथ ही ट्रेडिशनल लुक में जल्वा बिखे रहे हैं वहीं उर्फी जावेद को ईड के मौके पर बिक्नी फोटोस शेर करना भारी पड़ गया है उर्फी जावेद ने अपनी फैन्स के साथ वेकेशन की तस्वीरे शेर की है उर्फी जावेद ने इंस्सेग्राम अकाँंट पर कई तस्वीरे पोस्ट की है और कुछ तस्वीरों में उन्हें जो कि है अपने दोस्तों के साथ स्व्यमिंग में willen एंजॉय करते हुए आदे बिखा जा सकता है वही कई फोटोज में वो बिक्नी में पोस्ट देती हुई भी नजर आ रही है दोस्तों के साथ बिक्नी में चिल करते हुए उर्फी की ये तजबिया पर जम कर वाइरल हो रही है और उसका सबसे बड़ा कारण जो मुझे लगता है ये है कि इद के मौके पर स्पेशली उर्फी जो की है एक मुसलिम ही है और उनका ही त्योहार है और उस मौके पर जहां उनको लोगों के हिसाब से दवेट के कपड़े पहन के अपने परिवार के साथ इद मनानी चाहिए थी वो कहीं बाहर वेकेशन पर जाके इस तरीके के अफतार में बिक्नी पहन के पूल में चल कर रही है लोगों को कहीं न कहीं ये बात काफ़ी जादा खल रही है इद के मौके पर उर्फी को बिक्नी में देखकर लोग भड़क गए और उन्हें खूप खरी खोटी सुना रहे है एक यूजर ने कहा कुछ तो शर्म कर लेती इद के दिन भी ये सब पोस्ट एक ने लिखा इद वाले दिन तो धक कर कपड़े पहन लेती बेशर मौरत एक और यूजर ने लिखा इद पर तो जैसे कपड़े पहन लेती तरीके वाले कई लोग उन्हें याद दिलाते भी दिखे कि आज इद है एक और यूजर ने कहा ईद के दिन तो ढंके कपड़े पहन लेती हैं इस तरह लोग उर्फी जावेद को खूब ताने मार रहे हैं आप भी उर्फी जावेद की इन पोस्ट पर और उनके इस हम कह सकते हैं बहेवियर पर अपने व्यूस कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजेगा तो आज के लिए बस इतना ही देश दुनिया की छोटी और वड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहे हमारे साथ न्यूस निशन पर